हेलो एवरीवन, सो अब हम स्टार्ट करेंगे Pressure Measurement and Fluid Statics के previous year question of 2 marks. Start करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the pipe carrying water is attached to a differential gauge. Differential gauge से अटैच है pipe. Deflection in mercury gauge is 0.6 metre. Mercury gauge पर डिफ्लेक्शन कितना है? 0.6 metre. The P A minus P B is in metre of water. अब प्रेशर डिफरेंस निकालना है ए और बी पे, लेकिन प्रेशर डिफरेंस हम न्यूटन पर मीटर स्क्वायर रहता है प्रेशर, लेकिन हमें हाइट के रेस्पेक्ट में निकालना है, ठीक है। तो pressure is equal to rho G H रहता है, तो प्रेशर हमें पता है, सपोज प्रेशर डिफरेंस है तो वो भी तो रो जी एच ही होगा ना, ठीक है। तो हमें विथ रिस्पेक्ट टू हाइट ही निकालना है, तो अलग अलग फ्लूइड का डेंसिटी अलग अलग रहेगा, तो अलग अलग फ्लूइड के करस्पॉन्डिंग आपका हाइट भी अलग रहेगा। तो यहाँ पर स्पेसिफाई किया गया कि वाटर के रेस्पेक्ट में निकालना है, तो डेंसिटी ऑफ वाटर यहाँ पर लेंगे, ठीक है। तो P A minus P B निकालना है। तो अब ये मत बोलना कि पी ए, ए और बी दोनों एक ही लेवल पे हैं, एक ही लेवल पे दोनों का प्रेशर सेम हो गया, ये नहीं होगा, ये ध्यान रखना। ये कब रहता है? जब आपका दोनों ओपन रहता है, उसके ऊपर आपके कोई पाइप से कुछ इंसर्ट नहीं होगा। यहाँ पर आपका ये जो पाइप तो चलो इंसर्ट है, लेकिन ओपन है क्या? ओपन नहीं है, वो आपका क्लोज्ड है, ठीक है। अगर वो दोनों ओपन है, अगर इस दोनों में पाइप है, ठीक है, दोनों में पाइप है और दोनों ओपन है, तो इसमें आपका प्रेशर हाइट तो यहीं तक गया ना। या अगर सपोज दो पॉइंट है, दोनों एक ही लेवल पे है, है ना, दोनों में पाइप कनेक्ट है, दोनों में फ्लूइड कितना है, दोनों में फ्लूइड आपका सेम लेवल तक है, तो दोनों में प्रेशर आपका सेम रहेगा। लेकिन दोनों एक लेवल पे है, आपका कनेक्टिंग पाइप है, आपका क्लोज पाइप है, दोनों में फ्लूइड लेवल आपका सेम रहे या ना रहे डिपेंड नहीं करता, दोनों में आपका हाइट आपका सेम जरूरी, आपका जरूरी नहीं सेम रहेगा, ठीक है। हो सकता है सेम हो, लेकिन जरूरी नहीं आपका सेम रहेगा, ठीक है। तो ये आपका क्लोज्ड पाइप है, ठीक है। अब इसका जो निकालना सिंपल फॉर्मूला है, सिंपल फॉर्मूला, लेकिन अब मैंने फॉर्मूला को थ्योरी में कवर नहीं किया गया है, उसमें आप कंफ्यूज हो सकते थे, या तो वहां पर थ्योरी में कवर किया जाता फिर यहाँ पर पढ़ाया जाता, तो आपका वो भूल भी सकते थे, ठीक है। तो इसलिए एक केस जो हम पढ़े थे डिफरेंशियल मैनोमीटर, उसको वापस से पढ़ेंगे, उसमें एक स्पेशल कंडीशन है वो अप्लाई, अप्लाई करेंगे, उससे आपका ये क्वेश्चन के लिए फॉर्मूला डराइव हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या है, P A minus P B ना, तो ये डिफरेंस ऑफ प्रेशर निकालना है। डिफरेंस ऑफ प्रेशर के लिए क्या करते हैं हम, डिफरेंशियल मैनोमीटर, ठीक है। इसको हम फिर से ड्रॉ करते हैं जो हम केस डिस्कस किए थे। तो ये हुआ आपका, इसको पहले डिफरेंशियल मैनोमीटर ड्रॉ कर लेते हैं, है ना। ये दोनों यूट्यूब से कनेक्ट है, तो ये आपका डिफरेंशियल मैनोमीटर हो गया। ओके, अब इसमें आपका लिक्विड है, ये आपका हैवियर लिक्विड है, ध्यान रखना हैवियर लिक्विड, लाइटर और हैवियर दोनों में डिफरेंस रहता है ना। तो ये आपका difference in the sense heavier liquid के रेस्पेक्ट में आपका डिफरेंस मिलेगा तो उसके फॉर्मूला अलग बनेगा, लाइटर के रेस्पेक्ट में फॉर्मूला अलग बनेगा, तो दोनों अलग अलग है, ठीक है। अब इसमें आपका प्रेशर कहाँ तक सेम रहेगा, इस लेवल तक प्रेशर सेम रहेगा, ठीक है। अब इसको डिस्टेंस लेते हैं, यहाँ पर डिस्टेंस है एक्स, यहाँ पर डिस्टेंस है एच वन, है ना।
यहाँ पर टॉप का लेवल है डिस्टेंस H2 कहाँ तक, जो आपका हैवियर वाला जहाँ तक गया ना वहाँ से डिस्टेंस आपका H2 है, ये ध्यान रखना। ग्राउंड तक नहीं है, सॉरी इस लेवल आपका XX तक नहीं है, आपका ये वाले लेवल तक जहाँ तक X का टॉप मोस्ट पॉइंट है वहाँ से आपका H2 गया। ये आपका A है, ये आपका B है, ये आपका फर्स्ट केस है, ये आपका हैवियर वाला सेकंड केस है, ठीक है। अब आपका यहाँ तक प्रेशर तो सेम है, तो यहाँ पर प्रेशर क्या निकालेंगे, सिंपल है ये तो, PA plus rho one G, अब हाइट क्या H2 मत लिख देना, ध्यान रखना H2 कहाँ है, यहाँ तक है, तो ये वाला हाइट भी कंसिडर करेंगे, तो इसका हाइट क्या होगा, rho one G H one plus X, ये आपका H1 लिख लेते हैं, सॉरी ये आपका वन है ना तो H1 है, ये आपका सेकंड, ये H2 लिख लेते हैं, ठीक है, तो H1 plus x, ठीक है। अब राइट साइड में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा PB plus rho two मत लिखना, रो वन लिखना, क्योंकि अभी भी आपका ब्लैंक वाला है, ब्लैंक वाले में फ्लूइड वन है, तो रो वन जी एच टू ये हो गया। प्लस अब आपका heavier liquid, heavier liquid, heavier liquid या फ्लूइड में आपका डेंसिटी आपका रो टू हो जाएगा, रो टू जी एक्स, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया, दोनों इक्वल है, यहाँ पर प्लस नहीं होगा, दोनों इक्वल है। अब आपका देखते हैं कि सपोज ए और बी है ना, दोनों एक लेवल पे हैं, एक लेवल पे होते तो क्या होता, H one is equal to H two हो जाता, या तो H2 को बढ़ा देते या तो ए को नीचे ले आते, H one is equal to H two होता, दोनों का डिस्टेंस तो यहां से ले रहे हैं ना, दोनों सेम लेवल पे, तो H one is equal to H two हो जाता, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, P A plus rho one G H one plus rho one G X is equal to rho B plus rho one G H two plus rho rho two G X, ये हो गया, ठीक है। ये आपका रो बी नहीं है, ये आपका पी बी है, तो P A P B rho one G H one और rho one G H two, H one और एच टू का डिफरेंस है, लेकिन आपका कंडीशन क्या लगा है, H one is equal to H two लगा है, तो H one is equal to H two, ये आपका कैंसिल आउट हो गया, तो P A minus P B क्या हो गया, P A minus P B, ये आपका पी ए है, P A minus P B is equal to rho one G X minus rho two G X. इसको और, और लिख, कैसे लिख सकते हैं, rho one minus rho two is equal to G into X, ठीक है। अब ये वन किसका है, ये आपका सॉरी ये आपका रो टू वाला पहले आएगा, सॉरी रो टू वाला पहले आएगा, रो वन बाद में आएगा, ठीक है, रो टू वाला पहले, रो वन बाद में, ये आया। तो आपका हैवियर वाला पहले, रो टू आपका हैवियर था ना, तो हैवियर वाला पहले लिख रहे थे, रो टू माइनस इलेवन, ये आपका प्रेशर डिफरेंस हो गया। लेकिन आपको हाइट के रेस्पेक्ट में निकालना है, पर्टिकुलरली कोई फ्लूइड है उसका डेंसिटी एच है, सॉरी रो है, उसके रेस्पेक्ट में जो हाइट है वो निकालना है, तो P A minus P B की जगह क्या लिख देंगे, रो जी एच, ठीक है, रो जी एच। अब हम बोले कि यहां पर जो फ्लूइड है ना, यहां पर जो फ्लूइड है आपको उसी के फ्लूइड के रेस्पेक्ट में निकालना है, तो यहां पर रो वन लिख लेंगे, यहां पर एच वन लिख लेंगे, उसी के फ्लूइड के रेस्पेक्ट में निकालना है, ठीक है। तो H one is equal to क्या हो जाएगा, ये आपका rho two minus Rho two minus rho one by rho one into यहाँ पर जी जी इंटू एक्स, ये हो गया। तो जी जी कैंसिल हो गया, इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा H one is equal to rho two minus rho one minus one into x. ये क्या है, ये आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी है, रहता है कब, जब rho one is equal to water रहता है। तो जब ये लाइटर लिक्विड अगर आपका वाटर हो जाता है ना तो स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है, तो H of water, height of water के करस्पॉन्डिंग निकालना है तो ये हो जाता है S minus one into x, ये आपका फॉर्मूला हो जाता है कब, जब आपका इस फ्लूइड में वाटर है और आपको किसके रेस्पेक्ट में निकालना है, वाटर के रेस्पेक्ट में ही निकालना है, ठीक है। तो ये हो जाता है। तो सेम कंडीशन है, यहाँ पर कैरिंग क्या है, वाटर कैरी कर रहा है, ये आपका वाटर कैरी कर रहा है और आपको किसके रेस्पेक्ट में निकालना है, वाटर के ही रेस्पेक्ट में निकालना है। तो प्रेशर डिफरेंस में हाइट क्या हो जाएगा, अब ये आपका डिफरेंशियल मैनोमीटर जो आपका इन्वर्टेड है इससे डिपेंड नहीं करता, तो ये हो जाएगा S minus one into x. S कितना है आपका, एस कि, किसके रेस्पेक्ट में, हैवियर लिक्विड का स्पेसिफिक ग्रेविटी, हैवियर लिक्विड मतलब मर्क्यूरी का, मर्क्यूरी का स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना, 13.6 माइनस वन, एक्स कितना है, ये आपका है 0.6, ठीक है, ये हो गया। तो 12 माइनस सिक्स इंटू पॉइंट सिक्स, इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा आपका, एक सेकेंड, ये आ जाएगा आपका 7.56 मीटर ऑफ वाटर, ठीक है, वाटर के रेस्पेक्ट में निकालना ना, pressure difference 7.56 metre of with respect to water आ गया। So A is the correct answer, ठीक है। तो आपको ये वाला फॉर्मूला याद रखना है, ये अगर डिफरेंस ऑफ हैवियर लिक्विड रहा है ना, पहला चीज कंडीशन। दूसरा जो लाइटर लिक्विड है वो आपका वाटर है, तो रो वन, रो वन या रो टू, सपोज ये रो वन है, ये आपका रो टू है, तो एक्चुअल फॉर्मूला तो रहता है rho two minus rho one minus rho one into x, actual तो ये है। तो आपका रो वन अगर आपका ये एच, ठीक है, है ना, तो ये आपका रो वन है, है ना, ओके। तो आपका ये वाटर फ्लो होना चाहिए, तो ये आपका डब्ल्यू हो जाएगा। किसके रेस्पेक्ट में निकालना, अगर वाटर के रेस्पेक्ट में ही निकालना है ना तो ये भी आपका रो डब्ल्यू हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो आपका ये फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है। चाहे ये याद करो या ये याद करो, इसमें आपका कोई कंडीशन हैवियर वाला या बस हैवियर वाला याद रख लेना, ठीक है। तो ये आपका seven point five metres, metres of seven point five six metres of water. अगर फॉर्मूला याद नहीं करना है तो आप डराइव कर लेना, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट है U-tube with both limbs open to atmosphere contains two immiscible liquids. Immiscible मतलब जो मिक्स नहीं हो सकते, of density rho one and rho two. तो ये आपका डेंसिटी रो टू है, ये रो वन है। Under equilibrium the distance h is given by, तो ये तो सिंपल है, अभी तो हम देखें ना, h of rho two minus rho one minus rho one, sorry हाँ ये ऐसा था इंटू एक्स, या तो और क्या लिख सकते हैं, rho two minus rho one minus one into x, जो सिंपल है। तो आपका ये कौन सा है, तो अगर वन को उल्टा ले लिए होंगे तो वो rho one minus rho two minus one into x ये हो सकता है, दिखने से यही लग रहा है ना, गलत है। क्यों? क्योंकि ये आपका हाइट क्या है, प्रेशर डिफरेंस का है। ये हाइट प्रेशर डिफरेंस है क्या? नहीं, ये सिर्फ आपका डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रहा है, प्रेशर डिफरेंस रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, ठीक है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। और दूसरा ये आपका जो एक्स था वो हैवियर लिक्विड के करस्पॉन्डिंग था, ये आपका हैवियर लिक्विड नहीं है, आपका लाइटर लिक्विड है। अच्छा, इसमें कैसे पता चला ये आपका लाइटर है? लाइटर ऑब्वियसली ऊपर रहता है ना, दो अलग अलग लिक्विड से जो मिक्स नहीं हो सकते तो लाइटर वाला ऊपर रहेगा, ठीक है।
ये हुआ, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, हमें एच का वैल्यू निकालना है, एच है ना, ठीक है। तो अब कहां तक आपका प्रेशर सेम रहेगा, इस लेवल तक प्रेशर सेम रहेगा, अभी तक आपको समझ जाना चाहिए। यहां पर देखेंगे प्रेशर सेम, चाहे उधर से निकालो या इधर से निकालो, पास्कल्स लॉ, धीरे धीरे ऊपर जाएंगे तो इस पॉइंट तक आपका लिक्विड चेंज नहीं हो रहा है, इस पॉइंट के ऊपर जाएंगे लिक्विड चेंज हो रहा है, मतलब इस लेवल तक प्रेशर सेम रहेगा। इस लेवल का प्रेशर कितना रहेगा, हम आपका दोनों में एटमॉस्फेरिक है तो एटमॉस्फेरिक को नेग्लेक्ट करेंगे, ठीक है, हम, अ, उसके बारे में डिस्कस ही नहीं करेंगे। तो चाहे आप कंसिडर करोगे या ना करोगे, दोनों कंसिडर करोगे तो दोनों में करना पड़ेगा, नहीं करोगे तो दोनों में नहीं करोगे तो एच का वैल्यू कोई डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर प्रेशर कितना हो जाएगा, यहाँ पर आपका ये वाला फ्लूइड है, इसका डेंसिटी क्या है, रो टू जी, डिस्टेंस क्या है, पूरा एल है, ये एच है, तो एल माइनस एक्स ये हो गया, इज इक्वल टू यहाँ पर प्रेशर कितना हो जाएगा, ये तो और भी सिंपल है, रो वन, ये आपका रो वन है, रो वन जी एल, ठीक है, rho one G L minus H है, सॉरी एल माइनस एच। अब हमें एच का वैल्यू निकालना है, जी जी कैंसिल हो गया, तो ये हो गया आपका L minus H is equal to rho one by rho two L. तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, H is equal to L minus rho one minus rho two L, तो H is equal to one minus rho one by rho two into L, ये आपका एच का वैल्यू हो गया, ठीक है। So A is the correct answer. ध्यान रखना पूछा क्या है, प्रेशर ऑफ डिफरेंस है तो वो फॉर्मूला लगाते कब, जब प्रे-, जब डिफरेंस ऑफ हाइट दिया रहता ना, वो आपका हैवियर लिक्विड के करस्पॉन्डिंग दिया रहता। यहाँ पर ना तो हैवियर लिक्विड है ना ही आपका प्रेशर डिफरेंस पूछा गया है, यहाँ पर सिर्फ एच का वैल्यू पूछा गया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है आपका two pipelines, one carrying oil, एक में ऑयल है, ये आपका ऑयल है जिसका डेंसिटी 900 केजी पर मीटर क्यूब है, other and other water are connected to the manometer as shown in figure. दूसरे में क्या है, दूसरे में वाटर है, दो पाइप्स है। By what amount the pressure in the water pipe should be increased so that the mercury levels in both the limbs of the manometer becomes equal. Density of mercury दिया गया, अगर नहीं भी दिया रहता ये आपको याद करना चाहिए, ठीक है। ओके, आपको स्मॉल जी भी दिया, तो ये क्या, ये आपका मर्क्यूरी है, इसका डिफ, डि, इसका डिफ, हाइट क्या है, 20 सेंटीमीटर ऊपर आ रहा है, ठीक है। तो हमें क्या इसमें प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा ताकि ये नीचे जाए, कितना नीचे जाए ताकि ये दोनों एक लेवल पे आ जाए। तो एक लेवल पे आ जाएंगे मतलब क्या हो जाएगा, यहां पर भी 10 सेंटीमीटर रहेगा इस लेवल से, यहां पर भी इस लेवल से 10 सेंटीमीटर रहेगा, ठीक है। तो हमें प्रेशर बढ़ाना है, ठीक है, प्रेशर हमें इंक्रीज करना है, प्रेशर इंक्रीज करना है, लेकिन इनिशियल प्रेशर तो देख लेते हैं क्या है। तो इनिशियल प्रेशर हम देख लेते हैं, तो इनिशियली हम इक्वेशन पुट करेंगे, तो इनिशियली क्या है, इस लेवल तक आपका प्रेशर सेम रहेगा, है ना। सपोज ये आपका प्रेशर ऑफ ऑयल है, तो इसको लिखेंगे, इसको ए ले लेते हैं, इसको बी ले लेते हैं, ठीक है। तो पी ऑफ ए प्लस, ये तो सिंपल है, डेंसिटी किसका, ऑयल का, तो rho of oil, rho G H है रो जी, अब एस कितना ऑयल का, तो ये अभी एच नॉट लिख लेते हैं, बाद में वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे इस, तो यहाँ का ये हो गया, इधर का क्या हो जाएगा, यहाँ का थोड़ा एक्स्ट्रा करना, एफर्ट करना पड़ेगा क्योंकि वाटर भी है और आपका मर्क्यूरी भी है। तो pressure at B plus rho of water G into H of water, ये हुआ, प्लस यहां पर क्या आएगा, ये आ जाएगा रो ऑफ किसका, मर्क्यूरी का, इंटू जी इंटू हाइट कितना है आपका 20 है, ठीक है। तो इसको एच ऑफ एम ले लेते हैं, हाइट ऑफ मर्क्यूरी, तो ये हुआ। तो इससे क्या आ जाएगा, अब प्रेशर ऑफ बी तो हमें नहीं पता चल पाएगा, तो हम क्या पुट करेंगे, P A minus P B, ठीक है, ये पता चल जाएगा। तो P A minus P B क्या आ जाएगा, तो ये हो जाएगा, ये इधर ट्रांसफर हो जाएगा, तो ठीक है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। अब ये पी नॉट क्या है, रो नॉट क्या है, ये आपका है, अच्छा ये तो माइनस में हो जाएगा, पहले इसको ले लेते हैं। तो जी तो आपका कॉमन आ जाएगा, तो 9.81 इंटू ब्रैकेट, ब्रैकेट में क्या है, पहले तो आपका rho W into H W, rho W कितना होगा, density of water 1000 into H W 1.5, ये हो गया, प्लस आपका डेंसिटी ऑफ मर्क्यूरी, ये तो आपको दिया है three one three five five zero into G तो कॉमन ले लिया, एच ऑफ मर्क्यूरी, तो ये आ गया 20 सेंटीमीटर, लेकिन हम मीटर में लेंगे तो 0.2 हो गया, माइनस ये वाला लेंगे, जी कॉमन हो गया, डेंसिटी ऑफ ऑयल कितना है 800, हाइट कितना है ये आपका 3 है, ये हो गया है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, P A minus P B मिल जाएगा, P A minus P B, ठीक है, ये हो गया। अब ये कितना होगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 14.813 किलो पास्कल, ये आ जाएगा, ठीक है। इससे सॉरी ये आपका ठीक है अंडरस्टूड है ये तो, इसमें कोई बात नहीं है। इसको सॉल्व करेंगे ना तो ये आपका पास्कल में आएगा, तो टेन टू पावर थ्री से हम डिवाइड कर देते तो आपका किलो पास्कल हो जाएगा, ये ध्यान देना, ठीक है। तो ये आपका P A minus P B आ गया। अब इसको मिटा देते हैं, ये याद, ये वैल्यू याद रखना है, P A minus P B is equal to 14.813 kilo pascal, ठीक है। अब जो सेकंड केस है इसमें क्या प्रेशर क्या इंक्रीज कर दिए, यहां पर पूछा है ना प्रेशर ऑफ वाटर इंक्रीज करना है, तो प्रेशर ऑफ वाटर इंक्रीज कर दिए, तो जो इनिशियल ऑयल पे प्रेशर था वो तो चेंज नहीं होगा, जो पानी पे प्रेशर था ना पी डैश ऑफ बी हो जाएगा, ये आपका इंक्रीज हो जाएगा। हमें क्या निकालना है, हमें P dash of B minus P B ये निकालना है, कितना प्रेशर इंक्रीज किए, ठीक है। तो प्रेशर इंक्रीज किए कितना करना है ताकि ये दोनों एक ही लेवल पे आ जाए मर्क्यूरी, मतलब ये 10 सेंटीमीटर नीचे चले जाए, 10 सेंटीमीटर ऊपर चले जाए, ठीक है। अब जो प्रेशर है वो कहां तक इक्वल रहेगा, अब वो प्रेशर है ना न्यू हाइट तक इक्वल रहेगा, मतलब ये हाइट तक इक्वल रहेगा। ये कितना है, ये आपका 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब अगेन न्यू इक्वेशन लिखेंगे, यहां पर आपका सेम है ना, यहां पर प्रेशर सेम है चाहे यहां पर सेम है, ठीक है। तो P of A pressure of oil plus rho of oil, rho of oil कितना, अब डायरेक्ट वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं 900 इंटू 9.81 इंटू हाइट कितना हो गया, पहले तो 3 था लेकिन अब 10 सेंटीमीटर कम हो गया, 0.1 मीटर कम हो गया, वो आपका मर्क्यूरी ऊपर आ गया ना सेम लेवल में आने के लिए, तो ये हो जाएगा 2.9 प्लस, सॉरी प्लस नहीं लगाना, equal to plus P dash of B. अब प्रेशर ऑफ वाटर बढ़ गया ना, तो ये आपका पी डैश लिख लिए, प्लस अब इसमें क्या है, ये आपका प्रेशर कितना है, ये तो आप वाटर का लेवल सेम ही है, तो आपका 1000 इंटू जी इंटू हाइट 1.5, ठीक है, ये रहा। प्लस ये आपका हाइट कितना है मर्क्यूरी का, 10 सेंटीमीटर है, ठीक है, 10 सेंटीमीटर, पहले 20 था अब 10 हो गया है, तो 10 के 10 के करस्पॉन्डिंग में लिखना है, तो इसका डेंसिटी कितना है 13550 इंटू 9.81 इंटू 0.1, पहले 0.2 था 0.1 ले लेंगे, तो इससे आपका P A minus P dash B मिल जाएगा। तो इससे सॉल्व करेंगे ना पास्कल में मिलेगा, हमें किलो पास्कल में निकाल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर पूछा कि इसमें किलो पास्कल में पूछा गया ना, इसलिए डायरेक्टली किलो पास्कल में ले, ठीक है, कंफ्यूज नहीं हो जाना है। तो इससे आ जाएगा आपका वैल्यू, ये आ रहा है minus nine point nine zero eight K P A, ये आ गया, ठीक है, ये हो गया। हमें निकालना क्या है, P dash B minus P B, तो ये आपका वन माइनस टू कर लेंगे, वन माइनस टू, तो ये आपका माइनस, तो आपका ये क्या आ जाएगा P A minus P B, sorry P A minus P B minus P A plus P dash B, तो P A P A cancel हो गया, तो P dash B minus P B आ जाएगा, यही तो हमें निकालना है। तो मतलब वन माइनस टू करोगे fourteen point eight one three minus of minus nine point nine zero eight, minus of minus plus हो जाएगा, दोनों को ऐड करोगे ये आपका आंसर हो जाएगा। तो दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, ये आ रहा है आपका 24.7 के पी ए, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। That is A is the correct answer. ये राउंड ऑफ एग्जैक्टली नहीं आएगा, राउंड ऑफ में ये आ जाएगा, एकदम स्टेप टू स्टेप कैलकुलेशन नहीं बताऊंगा, कैलकुलेशन आप बेसिक है, ठीक है, इतना टाइम वेस्ट नहीं करना है। So A is the correct answer. Okay, next question में चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका cross section of an object having same section normal to the paper, मतलब इसका विड्थ कितना है, विड्थ आपका सेम है, सेम सेक्शन बोला गया ना, normal to the normal to the paper आपका सेम सेक्शन है, विड्थ आपका इक्वल है। Submerged into a fluid consists of a square of sides 2 meter and triangle as shown in figure. उसमें आपका एक स्क्वायर है, एक ट्रायंगल है, ये तो क्वेश्चन में दिया ही गया है, है ना, फिगर सॉरी फिगर में दिया गया है। The object is hinged at point P, तो P पे हिंज्ड है, that is 1 meter below the fluid free surface, जो कि 1 मीटर नीचे है, फ्री सरफेस के 1 मीटर नीचे है। If the object is to be kept in the position as shown in the figure, the value of x should be, the value of x हमें बताना है कब, जब जब object is kept in position, आपका इसी प्लेस में रखा गया है, ठीक है, ओके, तो इसी प्लेस में रखा गया है, तो आपका ये इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम में मतलब सभी फोर्सेस क्या रहेंगे एक दूसरे को, आपका सभी फोर्सेस आपके इक्विलिब्रियम में रहेंगे, तो सभी फोर्सेस आपको आ, ये पीए सॉरी ये आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स है, एक दूसरे की क्या रहेंगे, ये आपका इक्वल रहेगा। वर्टिकल फोर्स क्या रहेंगे, एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, है ना। तो आपका ये कौन सा हुआ, कर्व्ड सरफेस के जैसे कर सकते हैं सॉल्व, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल फोर्स कैसे निकालेंगे, हॉरिजॉन्टल फोर्स क्या करेंगे, इसको आप प्रोजेक्ट कर देंगे, प्रोजेक्ट करेंगे, वर्टिकली प्रोजेक्ट करेंगे तो क्या आप मिलेगा आपको, चाहे ऐसे प्रोजेक्ट करो या ऐसे प्रोजेक्ट करो, दोनों में आपका सेम सरफेस मिलेगा। तो चाहे आपका इधर का पीएच ले लेफ्ट वाला या आपका इधर का पीएच ले, तो दोनों में तो सेम होगा ना, तो ये दूसरे को आपको कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोनों का मोमेंट भी सेम रहना चाहिए, एक ही लाइन में रह फोर्स लगना चाहिए तभी दोनों बैलेंस करेगा। तो आपका एक ही सरफेस में लग रहा है ना, दोनों इधर फोर्स लगेगा, ठीक है।
तो एक दूसरे को बैलेंस कर देगा। तो हॉरिजॉन्टल वाले को डिस्कस नहीं करना है, ठीक है। दूसरा क्या है, वर्टिकल। वर्टिकल फोर्स तो इधर लगेगा ना। वर्टिकल फोर्स कैसे निकालते हैं, सपोज ये लग रहा है एफ वी वन, ये लग रहा है एफ वी टू, तो दोनों जिस पॉइंट पे जितने डिस्टेंस पे लगाएंगे उसका मोमेंट लगाना है, ठीक है। उसका मोमेंट एक दूसरे को बैलेंस करेंगे तभी आपका इक्विलिब्रियम में आएगा, तभी ये रोटेट नहीं होगा, ठीक है। ये हुआ। तो इसको कैसे निकालेंगे, तो ये आपका एफ वी वन, पहले तो एफ वी वन ये आपका क्या रहेगा, अभी कर्व सरफेस देखे थे ना, वर्टिकल फोर्स कैसे निकालते थे। वर्टिकल फोर्स निकालने के लिए उस पोर्शन में कितना वेट ऑफ पानी आपका आ रहा है वही आपका फोर्स हो जाता है, ठीक है। तो ये रो एफ वी वन क्या हो जाएगा, इसका वॉल्यूम, अच्छा वेट निकालना है तो small W is equal to क्या आता है, capital W that is weight into volume. तो आपका कैपिटल डब्ल्यू क्या हो जाएगा, small W into V that is rho g V, तो ये आपका वेट हो जाएगा। तो इस केस में क्या आ जाएगा, रो जी तो दोनों में कांस्टेंट है, वॉल्यूम, वॉल्यूम के जगह क्या लिख सकते हैं, एरिया इंटू विड्थ। अब विड्थ तो दोनों जगह सेम ही है ना, यहाँ पर दिया है having same section normal to the normal में आपका सेम सेक्शन मतलब विड्थ सेम है, ठीक है। तो रो जी डब्ल्यू ये आपका तीनों पैरामीटर सेम है। एरिया क्या हो जाएगा, two into two that is four, तो ये हो जाएगा F E one four rho g W, F E one हो जाएगा, ठीक है। अब रो वी टू, इसका रो जी डब्ल्यू तो आपका सेम रहेगा, एरिया निकालना है तो एरिया हाफ, बेस कितना है आपका एक्स, हाइट कितना है टू, तो ये हो जाएगा आपका half x into two, two two cancel, तो ये हो जाएगा रो जी डब्ल्यू एक्स, ये हो गया F V one F V two, ठीक है। लेकिन दोनों को एक दूसरे को बैलेंस करना है ना, ठीक है। एफ वी वन यहाँ पर कितने डिस्टेंस पे लगेगा, ये आपका सेंट्रॉइड, सेंट्रॉइड तो यहाँ पर रहेगा ना, तो ये कितना हो जाएगा two by one that is two by two, तो ये आपके वन, ये कितने डिस्टेंस पे रहेगा, हम कहाँ से देख रहे हैं, हम आपका सॉरी आपके ट्राइंगल में क्या रहता है इसको थोड़ा देख लेते हैं एक बार, रिवाइज हो जाएगा आपको। सपोज आपका सेंट्रॉइड यहाँ कहीं है ना, इसके अबाउट हमें तो डिस्टेंस अभी हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस देखना है, तो या तो बेस के अबाउट देखना है या तो एपेक्स या वर्टेक्स के अबाउट देखना है, ठीक है। और इसके अबाउट अभी ध्यान नहीं दे रहे हैं। इसके अबाउट कैसे इक्वल होगा, इसके इसके जैसा इक्वल हो जाएगा, क्योंकि ये भी बेस बोल सकते हैं ना, बेस चाहे इसको बोलो या इसको बोल लो, ठीक है। अगर आपका इसके अबाउट लेते हैं वर्टेक्स के अबाउट, तो आपका सेंट्रॉइड क्या होगा, हॉरिजॉन्टल में जो है ना उसका x by sorry two x by three होता है, लेकिन आप इस बेस के अबाउट देखेंगे ना तो ये पूरा जो साइड है उसका एक्स बाय थ्री हो जाता है, ठीक है। इसको अलग से देखें, इसको थोड़ा क्लियर बनाते हैं, इसको अगर अलग से देखें तो सपोज ये आपका 90 डिग्री है, ये आपका एक्स है, ये आपका वाई है, तो ये आपका सेंट्रॉइड है। तो एक तो इधर से देख सकते हैं, एक तो इधर से देख सकते हैं। अगर इधर से देख रहे हैं तो कितना डिस्टेंस पे होगा, वन थर्ड रहेगा। वन थर्ड किसका, एक्स का मत ले लेना, जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ले रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल का one third that is y by three. इधर से क्या हो जाएगा, टू वाई बाई थ्री, ये हो गया, ठीक है। एक तो ये हुआ, दूसरा जो ये है, अभी तो ऐसे देखिए, इधर से भी तो सेंट्रॉइड देख सकते हैं ना, ठीक है। इधर से देखेंगे तो वन टू थर्ड होगा किसका, ये पूरा इस वाले साइड का, तो टू थर्ड ऑफ एक्स। अगर इधर से देखेंगे ये तो बेस है ना, इधर से क्या हो जाएगा वन थर्ड किसका, ये सॉरी ये वाले डिस्टेंस का, क्योंकि वर्टिकली देख रहे हैं ना, तो ये जाएगा एक्स बाय थ्री। तो ध्यान रखना, अगर हॉरिजॉन्टली देख रहे हैं तो हॉरिजॉन्टल का वन बाई थ्री या टू बाई थ्री होगा, वर्टिकली देख रहे हैं तो वर्टिकली का टू बाई थ्री या वन बाई थ्री होगा। यहाँ पर वर्टिकल एक्स है तो उसका टू बाई थ्री या one by three. One by three क्यों लिए, आपका जो बेस है वो आपका फ्लैट था तो वन बाई थ्री ले, जहां तक एरिया यहां पर जा रहा है ना तो इसके पास रहेगा, इसके पास रहा तो वन थर्ड ले लिया, इससे दूर रहेगा तो टू थर्ड ले लिया, ठीक है। तो ऐसा कुछ हुआ। तो वही यहाँ पर, यहाँ पर आपका बेस है, हॉरिजॉन्टली देख रहे हैं तो वन थर्ड होगा, किसका वन थर्ड होगा, इस, इसका वन थर्ड हो जाएगा, तो ये आपका एक्स बाई थ्री होगा, ठीक है। तो ये आपका एक्स के अबाउट मोमेंट कैसे होगा, इसको पूरा मिटा देते हैं आप। फोर रो जी डब्ल्यू याद रखना, रो जी डब्ल्यू एक्स ध्यान रखना, है ना। एफ वी वन कितना था, एफ वी वन था आपका रो जी डब्ल्यू इंटू फोर, ये कितना था, ये था आपका रो जी डब्ल्यू एक्स, ये था, ठीक है। अब ये जो है ये आपका क्लॉकवाइज आ रहा है, लेकिन ये क्या है, ये आपका एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है, ठीक है। ये डिस्टेंस कितना है, two by two that is one, ये डिस्टेंस कितना है, ये आपका एक्स बाई थ्री। तो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट दोनों एक दूसरे को बैलेंस करने चाहिए। तो F V one into one, तो F V one into one is equal to F V two that is rho G W X into X by three, है ना, ये इंटू है, है ना, कंफ्यूज मत हो जाना, ये आपका इंटू है। तो ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस करेंगे, x by three cancel out कर लो तो rho G W rho G W cancel हो गया, तो four is equal to X square by three या फिर X square is equal to twelve, ये हो गया। तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, root of four, sorry root of twelve, तो ये हो जाएगा टू रूट थ्री, ये आपका आंसर हो गया। So A is the correct answer. Okay, next question. So next है आपका three rigid buckets shown as in the figure one two three are of identical heights and base. Identical height है, सभी का हाइट एच है और सभी का बेस एरिया भी सेम है। बेस एरिया यहाँ पर small a small a small a लिख देता हूँ ताकि आगे कंफ्यूजन मत हो। Further assume that each of these buckets have negligible mass and are full of water. Negligible mass है और उसको वाटर उसमें फुल है। The weights of these buckets are denoted as W1, W2, W3. इसका वेट्स है W1, W2, W3. Also let the force of the water on the base of the bucket is denoted by F1, F2, F3. तीनों में फोर्स आपका F1, F2, F3 respectively है। The option giving an accurate, accurate description of the system physics is, अब आपका W1, W2, W3 और F1, F2, F3 के बीच में रिलेशन दिखना है, ठीक है। ओके, तो आपका फोर्स क्या होता है, फोर्स इज इक्वल टू होता है प्रेशर इनटू एरिया, ठीक है। प्रेशर क्या होता है, रो जी एच इंटू एरिया। तो फोर्स क्या हो जाएगा, रो जी एंड, ये तो आपका रो जी कांस्टेंट है, एच क्या है तीनों के केस में सेम है, एरिया क्या है तीनों का बेस क्या है, बेस एरिया सेम है, are of identical, identical heights and base area, तीन सभी का बेस एरिया भी सेम है, तो हम बोल सकते हैं एच भी सेम है, ए भी सेम है, तो फोर्स तीनों केस में आपका सेम होगा। मतलब क्या हुआ, F one is equal to F two is equal to F three, तीनों में आपका ये सेम रहेगा, ठीक है।
अब दूसरा चीज चेक करना है वेट। ओके, अब आपका वेट तीनों का बेस एरिया सेम है ना, तो अगर मैं इसको वर्टिकली प्रोजेक्ट करूँ तो ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ये तो वन वाले को रिप्रेजेंट करेगा ना, ये आपको हॉरिजॉन्टली इक्वल ऊपर ले लिए तो ये वन रिप्रेजेंट करेगा, मतलब टू वाले का वॉल्यूम ज्यादा है, टू वाले का वॉल्यूम ज्यादा है, है ना, volume of two is greater than one, लेकिन वॉल्यूम किसके इक्वल, सॉरी किसके प्रोपोर्शनल रहता है आपका, small W is equal to weight density is equal to weight by volume. Okay, तो वेट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, rho g volume, small W is equal to rho g, तो जितना ज्यादा वॉल्यूम होगा उतना ज्यादा वेट होगा, तो मतलब टू का वेट मतलब आपका डब्ल्यू टू ग्रेटर होगा डब्ल्यू वन के, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब इसी में बोलूं कि इसको मैं इधर ले जाऊं, है ना, इधर कहीं ले जाऊं, तो मतलब ये किसके जैसा बन जाएगा, थ्री के जैसा बन जाएगा, मतलब थ्री का वॉल्यूम और भी कम है, थ्री का वॉल्यूम वन से कम है, तो वेट भी थ्री का वन से कम हो जाएगा, तो ये आपका ऐसा हो जाएगा। तो W one is less than W one, sorry W two is less than W one is less than W three, so D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये तो तीनों में फोर्स आपका सेम ही रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है a triangular gate with base width of two metre. जो आपका ट्रायंगल है वो बेस विड्थ कितना है, टू मीटर है, एंड हाइट है 1.5 metre, lies in a vertical plane. The top of the vertex of the gate is 1.5 metre below the surface of the tank. Okay, तो इसको थोड़ा ढंग से बनाते हैं, एक सेकेंड। तो ये आपका सपोज टैंक है, है ना, इसके नीचे क्या है आपका ट्रायंगुलर gate है। बेस विड्थ कितना है, बेस विड्थ है आपका टू मीटर, हाइट कितना है ये 1.5 मीटर, है ना। The top of the vertex of the gate ये कितना है, ये कितना नीचे है, top of the vertex of gate is 1.5 metre below the surface of tank, surface of tank है उससे 1.5 मीटर नीचे है, ठीक है, ये हुआ। ओके, कंटेन्स ऑयल ऑफ, ये किसके अंदर है सर, टैंक के अंदर क्या है, ऑयल है, जिसका स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या है पॉइंट एट, पॉइंट एट स्पेसिफिक ग्रेविटी है, तो डेंसिटी कितना हो जाएगा 800। Considering the density of water and acceleration due to gravity to be hundred thousand and nine point eight, ठीक है, thousand K G per metre cube, nine point eight metre per second square respectively. The hydrostatic force exerted by the oil on the gate, oil पे कितना फोर्स आएगा हमें ये निकालना है। तो फोर्स क्या होता है आपका, जब ये वर्टिकली गया है तो आपका rho g x bar into A, ठीक है, ये हुआ। तो इसका एक्स बार क्या होगा, अगेन सेंट्रॉइड, सेंट्रॉइड है ना, तो सेंट्रॉइड कहाँ, यहां कहीं लाई करेगा। ओके, एच बाई टू मत लेना ना, इसका हाइट 1.52 बाई मत लेना, 1.5 बाई टू नहीं रहेगा, ये ट्रायंगुलर है ना, तो इसका कहीं अनइक्वल डिस्टेंस पे रहेगा। तो अभी आपको बताया था, बताया गया था अगर बेस के अबाउट है, ठीक है, तो आपका वन बाय थर्ड होगा, किसका, वर्टिकल डिस्टेंस के अबाउट, तो वन बाय थ्री ऑफ एच। लेकिन अगर वर्टेक्स के अबाउट निकालना है हमें, तो यहां से डिस्टेंस लेना, तो ये आपका टू थर्ड हो जाएगा, तो टू थर्ड ऑफ 1.5। ये आपका एक्स बार नहीं है ना, एक्स बार कहां से है आपका, सरफेस से आपका एक्स बार है, दोनों को ऐड करेंगे तो एक्स बार आ जाएगा, ठीक है। तो फोर्स क्या हो जाएगा, डेंसिटी कितना है आपका 800, जी कितना है 9.81, एक्स बार कितना है ये आपका 1.5 प्लस 2 बाय थर्ड ऑफ 1.5, ठीक है, इंटू एरिया। अब एरिया कितना है हाफ इंटू बेस कितना है आपका 2 इंटू हाइट 1.5। इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपका फोर्स आ जाएगा। तो इसको कैलकुलेट कर, करेंगे से आ रहा है आपका 29430 न्यूटन, इतना न्यूटन आ रहा है। लेकिन आंसर किसमें पूछा गया, इन किलो न्यूटन पूछा गया। तो फोर्स इज इक्वल टू हो जाएगा 29.43 किलो न्यूटन, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका, सो सेवेंथ क्वेश्चन है आपका, a sector gate is provided on spillway as shown in the figure, assuming G 10 meter per second square। जहां G 10 दिया 10 यूज करना, अगर नहीं दिया ना तो कोशिश करना 9.81 ले, इससे थोड़ा एग्जैक्ट आंसर आएगा। The resultant force per meter length expressed in kilo newton per meter on the gate will be. तो रिजल्टेंट फोर्स निकालना पर मीटर, किलो न्यूटन पर मीटर में निकालना है, ठीक है। ओके, तो इसमें रिजल्ट आपका ये वाटर के अंदर है, तो रिजल्टेंट फोर्स, इसमें फोर्सेस कौन कौन से लगेंगे, दो फोर्सेस लगेंगे, एक तो आपका हॉरिजॉन्टल रहेगा लगेगा और एक आपका वर्टिकल लगेगा। तो दोनों का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल का स्क्वायर प्लस वर्टिकल का स्क्वायर। ओके, पहले अब हॉरिजॉन्टल निकाल लेते हैं। तो हॉरिजॉन्टल कैसे निकलेगा, हॉरिजॉन्टल के लिए जो आपका आर्क है ना उसको प्रोजेक्ट करेंगे, वर्टिकली प्रोजेक्ट करेंगे। तो वर्टिकली प्रोजेक्ट करेंगे तो ये आपका ऐसा कुछ रहेगा, एज अ प्लेन रहेगा। इसमें फोर्स निकालना है तो फोर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा rho g x bar into area, ये आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स हो जाएगा, ठीक है। सब्स्टिट्यूट करते हैं वैल्यू, रो क्या है, ये आपका डेंसिटी, डेंसिटी कितना है, ये आपका डेंसिटी, ये आपका 1000 है, ठीक है, ये आपका 1000, ये आपका क्या है, स्पिलवे है ना, डैम, वहां पर तो वाटर ही रहता है ना, ठीक है, ये आपका 1000 हो गया। इंटू जी टेन, एक्स बार, मतलब इसका जब प्रोजेक्ट किए तो यहां से यहां तक प्रोजेक्ट किए, ये जो पूरा हाइट है ना, ये पूरा हाइट वो एक्स, तो एक्स बार कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एच बाय टू। सपोज ये पूरा है तो ये पूरा एच है तो ये एच बाय टू हो जाएगा। अब ये पूरा हाइट कितना है, ठीक है, ये आपका 5 मीटर है, तो बॉटम मोस्ट क्या हो जाएगा 5 कॉस थीटा, ये क्या हो जाएगा 5 साइन थीटा, तो 5 साइन थीटा आपका एच बाई टू हो जाएगा डायरेक्टली, 5 साइन थर्टी इंटू, अब आपका एरिया मतलब लेंथ इंटू विड्थ, लेकिन तो पर मीटर विड्थ निकालना है ना, तो एरिया में सिर्फ लेंथ ही लेंगे, फोर्स पर मीटर, फोर्स पर मीटर निकालना है या किलो न्यूटन पर मीटर निकालना है, तो एरिया में जो विड्थ है उसको कंसिडर नहीं करेंगे, तो इसमें जो लेंथ है या हाइट है उसको बस लेंगे। तो हाइट कितना है आपका 5 साइन थीटा है, तो आपका ये एच बाई टू है, तो एच के लिए 5 साइन थर्टी इंटू टू, ठीक है, ये हो गया। साइन थर्टी कितना होता है हाफ, तो ये हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो ये जाएगा ten to power four into five by two into five by two into two, तो ये हो जाएगा, ठीक है। अब ये किस में आएगा, ये आपका न्यूटन में आ रहा है, लेकिन किलो न्यूटन में निकालना है ना, तो टेन टू पावर थ्री से डिवाइड कर देंगे, टेन पावर थ्री से डिवाइड कर देंगे, तो आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव आ, इसको आ, तो ये हो गया 25 250 बाय 2, तो ये हो जाएगा 125 किलो न्यूटन पर मीटर। ये आपका कौन सा है, ये आपका हॉरिजॉन्टल है, ठीक है, फोर्स ड्यू टू हॉरिजॉन्टल, ये ध्यान रखना। हमें वर्टिकल भी निकालना है फिर रिजल्टेंट निकालना है। ये 125 आंसर मत लिख देना, गलत हो जाएगा इससे, ठीक है। तो इसको थोड़ा मिटा देते हैं। अब वर्टिकल के लिए, तो वर्टिकल के लिए फोर्सेस तो ऐसे लगेंगे, है ना, ये ऐसे लगे। तो उसमें कैसे निकालते थे, कितना पानी होल्ड कर रहा है, ऑक्यूपाई कर रहा है, उसका वेट निकालना है। तो वेट इज इक्वल टू क्या होता है, weight by volume is equal to rho g या स्मॉल डब्ल्यू। तो वेट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो जी इंटू वॉल्यूम। तो वॉल्यूम निकालेंगे इंटू रो जी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका वर्टिकल फोर्स आ जाएगा। तो रो कितना हुआ, ये आपका 100 हो गया, जी कितना है 10, वॉल्यूम कितना है, अब आपका वॉल्यूम है ना मेन, आपका यही प्रॉब्लम, यहाँ पर ही प्रॉब्लम जाएगा। अब आप इसको आपका सेमी सर्कल मत समझ लेना, ये आपका एंगल कितना सबस्टेंड कर रहा है 60 डिग्री, ये आपका आर्क ऑफ द सर्कल है, सेमी सर्कल नहीं है, आर्क ऑफ द सर्कल, ठीक है। तो आपका 360 डिग्री में पूरा एरिया, अच्छा वॉल्यूम निकालना है ना, हम एरिया के वॉल्यूम निकालना है तो, लेकिन पर मीटर बात कर रहे हैं, वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है, एरिया इंटू विड्थ। पर मीटर निकालना है तो विड्थ को हमको कंसिडर नहीं करेंगे, तो इसके जगह क्या रखेंगे हम, एरिया सब्स्टिट्यूट करेंगे, ठीक है, ओके। सो 360 डिग्री रहता तो एरिया क्या रहता, पाई आर स्क्वायर, लेकिन यहाँ कितना डिग्री, यहाँ तो 60 डिग्री है, 60 डिग्री में कितना टोटल लेंगे ना, 30 प्लस 30 60, 60 डिग्री में कितना हो जाएगा, pi r square by one by six. ये किसका एरिया होगा, अब ये पूरा एरिया ऑफ सेक्टर का हो जाएगा, लेकिन हमें तो सिर्फ इस पोर्शन का, हमें तो सिर्फ ये वाले पोर्शन का एरिया लेना है ना, इससे पूरा सेक्टर का एरिया रहेगा, तो पूरे सेक्टर का एरिया निकालेंगे, फिर आपका ये ट्राइंगल का एरिया माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ये एरिया ऑफ सेक्टर कितना हो गया, pi r square by six minus area of triangle कितना हो जाएगा, area of triangle half into base into height, half base कितना है, ये आपका बेस कितना है, ये आपका 5 साइन 30 इंटू 2, ये आपका 5 साइन 30 इंटू 2, ये आपका पूरा हाइट हो गया, ठीक है, ये आपका हाइट हो गया। अब आपका सॉरी ये आपका बेस बोलो या हाइट बोलो, ये आपका वर्टिकल डिस्टेंस हो गया। हॉरिजॉन्टली कितना है, ये अगर हाइट बोलना हॉरिजॉन्टल कितना हो जाएगा, 5 कॉस 30 हो जाएगा, ये आपका 5 कॉस 30, ठीक है, sine thirty one, one by two cos thirty root three by two, ठीक है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो एरिया आ जाएगा, ठीक है। अब ये एरिया को यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ठीक है। अभी इतना मैं कैलकुलेशन डीप में नहीं जा रहा हूँ, तो ये हो जाएगा आपका, अगर निकाल आ, अगर एरिया निकालेंगे, मैं बता ही देता हूँ, अगर मिल रहा होगा तो 22, तो ये आ जाएगा आपका 2.265। एक बार चेक कर लेना, शायद एरिया आपका 2.265 आ रहा है, ठीक है।
तो आपको एफ वी निकालना है, लेकिन इसको सॉल्व करेंगे किसमें आएगा, ये आपका न्यूटन पर मीटर में आएगा, किलो न्यूटन में 1000 से डिवाइड कर देंगे, तो आपका जो एफ वी आ रहा है ये आ रहा है 22.65, ये आपका एफ वी आ गया वर्टिकल फोर्स। अब रिजल्टेंट निकालना है, तो रिजल्टेंट क्या होगा, root of square, square root of square of horizontal plus square of vertical. तो हॉरिजॉन्टल कितना था आपका 125 का स्क्वायर, वर्टिकल कितना था 22.65 का स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर रूट, तो ये हो जाएगा आपका 127.03 किलो न्यूटन पर मीटर, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। Okay, next question. So next है आपका the figure shows a U tube having 5 mm into 5 mm cross section. ये आपका जो क्रॉस सेक्शन है मतलब ये क्या है, ये आपका स्क्वायर नहीं है, ये रेक्टेंगुलर शेप में है, सॉरी स्क्वायर बोलना चाहिए क्योंकि आपका लेंथ विड्थ सेम है ना, 5 mm into 5 mm cross section, square cross section filled with mercury, इसमें मर्क्यूरी भरा गया है, इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी 13.6 है, नहीं भी दिया होगा तो याद रखना चाहिए। Up to height of 20 centimetre in each limb, दोनों लिम्ब में 20 सेंटीमीटर तक आपका मर्क्यूरी है जो कि ओपन टू एटमॉस्फेयर है, ठीक है। If a 5 centimetre cube of water is added to the right limb, ये आपका राइट लिम्ब है, ये आपका लेफ्ट लिम्ब है। इस राइट लिम्ब में आपका 5 centimetre cube of water, 5 centimetre cube volume of water अगर राइट लिम्ब में ऐड कर दिए तो new height of mercury in the left limb कितना हो जाएगा, लेफ्ट लिम्ब में कितना हो जाएगा, ये ध्यान रखना है। लेफ्ट लिम्ब में मर्क्यूरी का हाइट कितना हो जाएगा, तो राइट लिम्ब में कुछ वाटर ऐड किए तो यहाँ पर क्या प्रेशर बढ़ गया, तो आपका प्रेशर बढ़ा तो ये भी ऊपर जाएगा ना, बैलेंस करने के लिए ये आपका नीचे जाएगा, ये आपका ऊपर जाएगा, ठीक है। ये आपका मर्क्यूरी लेवल नीचे जाएगा, ये आपका ऊपर जाएगा। ये नीचे क्यों जाएगा, अब जो सेक्शन रहेगा ना उसमें सेम प्रेशर नहीं रहेगा, यहाँ पर आपका प्रेशर ऊपर बढ़ गया तो ये आपका नीचे चले जाएगा, ठीक है। ये तो नॉर्मली है, अगर आपको फिजिक्स नहीं समझना छोड़ दो, नॉर्मल आपको पता है कि आपका ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, कोई भी फोर्स लगाओगे ये नीचे ये ऊपर, ठीक है। अब ये कितना ऊपर जाएगा, सपोज ये एक्स अमाउंट ऊपर गया तो एक्स अमाउंट नीचे भी जाएगा ना, जितना मर्क्यूरी ऊपर जाएगा उतना ही तो नीचे जाएगा, बैलेंस कैसे करेगा, तो जितना एक्स नीचे गया उतना ही एक्स आपका ऊपर जाएगा, ठीक है। अब आपको किसका वैल्यू निकालना, height of the mercury in the left, left limb में मर्क्यूरी कितना है, तो एक्स की वैल्यू मत लिख देना, इसमें कितना हो जाएगा 20 प्लस एक्स, ठीक है, 20 प्लस एक्स, ये आपका वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो इसमें क्या करते हैं, सपोज ये आपका एक्स इतना नीचे गया है उतना ही ऊपर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेक्शन तक मर्क्यूरी है, यहाँ पर क्या आ जाएगा, वाटर आ जाएगा ये वाले में भी, ठीक है। अब आपका फाइनल केस का देखेंगे, है ना, ठीक है, ओके। अब ठीक है, 20, अ, कितना वाटर गया है यहाँ पर, अ, 5 सेंटीमीटर क्यूब, 5 सेंटीमीटर तो आपका वॉल्यूम है ना, हमें तो हाइट निकालना है, कितना हाइट ऑफ वाटर डाले हैं, तो हाइट के लिए क्या करेंगे, 5 centimetre cube divide by area, area कितना है 0.5 इंटू 0.5, तो हाइट किस में आ जाएगा, ये सेंटीमीटर में रखें, पाँच एम एम इंटू पाँच एम एम है तो सेंटीमीटर में कर दिए, तो ये आ गया आपका आ, ये आ जाएगा 20 centimetre is equal to point two metre. मतलब पानी कितना डाल रहे हैं, 0.2 मीटर ऑफ पानी राइट लिम्ब में ऐड कर रहे हैं। तो ये सपोज आपका पानी है, अब नीचे तक चले गया ना, नीचे मर्क्यूरी खसा गया तो वैक्यूम तो रहेगा नहीं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये आपका वाटर आ जाएगा, ठीक है। ये हाइट कितना हो जाएगा, ये आपका 20 माइनस एक्स हो जाएगा। मीटर में लेंगे तो 0.2 माइनस एक्स, एक्स आप अगर मीटर में ले रहे हैं तो 0.2 माइनस एक्स। अब मर्क्यूरी का हाइट यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 0.2 प्लस एक्स। यही वैल्यू तो हमें निकालना है, ठीक है। मर्क्यूरी का हाइट बढ़ गया ना, यही वैल्यू हमें निकालना है। तो अब इस लेवल तक प्रेशर सेम रहेगा, लेकिन इस लेवल में प्रेशर कितना है आपका, ये हाइट कितना है, 0.2 मीटर ऑफ वाटर है, ठीक है, 0.2 मीटर ऑफ वाटर, ठीक है। इसमें कुछ गलती हो रहा है क्या? आ, नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो 0.2 इंटू प्रेशर रो जी एच, रो जी एच रहता है, हमने पहले तो डेंसिटी ही लिख लेते हैं, ठीक है। वाटर की डेंसिटी 1000 into nine ten point eight one into distance कितना है 0.2, ये हो गया, ठीक है, इज इक्वल टू, अब यहां तक देख रहे हैं ना, तो यहां पर आपका हाइट ऑफ मर्क्यूरी कितना है, अच्छा यहां पर तो ये तो आपका एक्स बढ़ा है, ये तो इनिशियल ये नहीं पता ना ये कितना है, तो इसको वैसे सॉल्व नहीं करेंगे। इसमें क्या करेंगे हम, इसको पहले पूरा मिटा देते हैं, ठीक है, पहले पूरा मिटा दिए, ठीक है। एक बार और मैं गलती बता देता हूँ, उससे और समझना आसान होगा। अभी तक क्या किया, सपोज मर्क्यूरी इतना अमाउंट नीचे गया था तो वाटर मर्क्यूरी इतना अमाउंट ऊपर चले जाएगा, तो जहां पर ये वाले सेक्शन तक तो मर्क्यूरी भराया है ना, यहां से लेके अगर मैं फिर से थोड़ा अच्छे से बनाऊं तो ये आपका मर्क्यूरी भराया है यहाँ तक, है ना, यहाँ तक आपका मर्क्यूरी है, तो इस लेवल तक प्रेशर सेम रहेगा। लेकिन इस लेवल पर प्रेशर निकाले, ये तो आपका एक्स है, ये कितना ये हमें नहीं पता ना, ये कितना, सॉरी ये आपका, अच्छा ये आपका एक्स, ये आपका एक्स नीचे है तो ये भी यही तो एक्स होगा क्या, ये आपका एक्स इतना ही होगा, ये होगा क्या, जरूरी है क्या, ठीक है, इतना ही आपका एक्स होगा। चेक कर लेते हैं इसको, इसमें आपका मिटा के देखते हैं, पहले ये इतना अमाउंट ऑफ नीचे गया, मतलब कितना अमाउंट ऑफ नीचे गया, एक्स नीचे गया, ठीक है, तो इतना ही एक्स ऊपर जाएगा ना। तो अब अब यहां से ड्रॉ कर रहे हैं, है ना, पहले यहां था तो ये भी तो एक्स है ना, मतलब 2x ऊपर चले गया है, ठीक है, 2x ऊपर चले गया। अगर ये कंफ्यूज हो रहा है ना तो सबसे सिंपल करो, सबसे सिंपल यहाँ पर आपका नीचे गया उतना ही ऊपर गया, ठीक है, उतना ही ऊपर गया, तो ये वाला क्या है, यहाँ पर आपका वाटर भरा है, ठीक है, ये आपका वाटर है, कितना है, ये आपका 0.2 है, ओके। तो इसी को हम प्रेशर इसके अबाउट भी निकाल सकते हैं, है ना, दो तरीके से कर सकते हैं, या तो इसके अबाउट निकालो तो यह हाइट आपका 2x हो जाएगा, या तो इसके अबाउट निकालो, ठीक है। तो सपोज यहाँ पर भी तो प्रेशर सेम ही रहेगा ना, नीचे आपका ये पॉइंट में दोनों सेम है, तो हम इसके अबाउट निकाल के देखते हैं। तो यहाँ पर आपका प्रेशर कितना होगा, तो यहाँ पर आपका जो प्रेशर है ये आपका मर्क्यूरी का कितना होगा राइट वाले में, ये आपका पहले पॉइंट टू था, पहले तक यहाँ था, लेकिन एक्स अमाउंट ऊपर चले गया ना, तो point two in point two plus x ये आपका हाइट हो गया, इनटू डेंसिटी कितना होगा थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू थाउजेंड, ये आपका डेंसिटी हो गया, इंटू नाइन पॉइंट एट वन, ये आपका राइट लिम्ब में। लेफ्ट लिम्ब में कितना हो जाएगा, अब यहाँ पर एक्स अमाउंट कम हुआ है तो यहाँ पर हाइट ऑफ मर्क्यूरी कितना है point two minus x into thirteen point six into thousand into nine point eight one. तो ये आपका ड्यू टू मर्क्यूरी है, लेकिन वाटर के कारण भी होता होगा ना, तो वाटर के कारण कितना हो जाएगा, ये आपका वाटर कितना है पॉइंट टू हाइट तक है, तो इंटू थाउजेंड, वाटर का डेंसिटी थाउजेंड इंटू नाइन पॉइंट एट one, ये हो गया। तो इससे आप कैलकुलेट करेंगे तो x की वैल्यू मिल जाएगी आपको seven point three five into ten power minus three metre, ठीक है, ये आप कैलकुलेट कर लेना, सेम आएगा। तो x की वैल्यू है टेन पावर माइनस थ्री मीटर, हमें आंसर में सपोज यहां पर किसमें निकालना है सेंटीमीटर में, तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा पॉइंट सेवन थ्री फाइव सेंटीमीटर, ये आपका x का वैल्यू आ गया। अब ये x का वैल्यू तो ठीक है, लेकिन ये न्यू हाइट नहीं होगा, न्यू हाइट कितना है ट्वेंटी के ऊपर जितना भी है, तो ट्वेंटी प्लस पॉइंट सेवन थ्री फाइव, तो ये हो जाएगा twenty point seven three five centimetre, ये आपका हाइट हो गया, ठीक है। तो यही आपका आंसर है। तो इसको दो तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, एक तो कितना अमाउंट नीचे गया उतना ही अमाउंट ऊपर जाएगा, तो ये x है, ये भी x है, तो ये भी x हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब जब प्लॉट करेंगे तो इतना पॉइंट, इतना हाइट ऑफ वाटर ऊपर गया है ना, तो पॉइंट टू आपका ऊपर गया है, यहाँ पर मर्क्यूरी कितना ऊपर गया है टू एक्स ऊपर गया है, तो इसको भी इक्वेट कर सकते हैं, उससे भी आंसर सेम आएगा, ठीक है। लेकिन हमने डायरेक्टली इस पॉइंट के अबाउट निकाला है, तो यहाँ पर के अबाउट निकाला है, ठीक है। तो आपको जैसे कैलकुलेट करना हो आपकी इच्छा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है आपका a closed tank contains point five metre thick layer of mercury, ठीक है। एक सेकेंड, आपका क्लोज्ड टैंक है, इसमें point five metre thick layer of mercury है, point five metre thick layer of mercury है, ठीक है, एच जी है point five metre. At the bottom, नीचे पे मर्क्यूरी है point five metre. Two metre of thick layer of water lies above mercury layer, उसके ऊपर दो मीटर है, वहां पर क्या है, वहां पर आपका पानी है, पानी कितना metre, two metre. A three metre thick layer of oil specific gravity lies above the water, तीन मीटर उसके क्या है, ये आपका ऑयल है, ये कितना है, ये आपका थ्री मीटर है। The space above the oil layer contains air under pressure, यहाँ पर एयर है जो कि प्रेशर में है, अंडर प्रेशर है, अंडर प्रेशर, ठीक है। The gauge pressure at the bottom of the tank is one ninety six, यहाँ पर जो गॉज प्रेशर है वो कितना है, वो वन नाइंटी सिक्स। गॉज प्रेशर मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कंसिडर नहीं कर रहे हैं। डेंसिटी ऑफ वाटर ठीक है थाउजेंड, ये तो आपका नहीं भी दिया तो याद रखना ही है। And acceleration due to gravity is nine point eight one metre per second square. The value of pressure, the value of pressure in the air spaces, यहाँ पर आपको प्रेशर निकालना है, कौन सा प्रेशर जिसमें आपका, अब ठीक है यहाँ पर वैल्यू ऑफ प्रेशर पूछा गया तो आपका गॉज प्रेशर भी पूछ सकता है, आपका आ, आपका दूसरा एब्सोल्यूट प्रेशर भी पूछ सकता है। तो एब्सोल्यूट प्रेशर पूछा जाएगा तो आपको उसमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऐड करना होगा, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर आपका गॉज प्रेशर पूछा गया है, वैसे तो इसको अच्छे से स्पेसिफाई करना था तो ठीक है, अच्छे से स्पेसिफाई करते तो ज़्यादा अच्छा रहता। तो value of pressure in air space ये निकालेंगे, गॉज प्रेशर निकालेंगे। तो गॉज प्रेशर आपका कितना होगा नीचे, ये तो ninety one ninety six point two दिया है, लेकिन ऐसे कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, pressure due to air plus oil के कारण प्रेशर क्या है, कितना है, ऑयल का आपको डेंसिटी यहाँ पर स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है पॉइंट सिक्स, तो उसका डेंसिटी कितना हो जाए छः सौ, छः सौ इंटू nine point eight one, height कितना है तीन, ठीक है, ये हुआ। प्लस आपका प्रेशर ड्यू टू वाटर तो thousand into nine point eight one into three ये हुआ। प्लस आपका मर्क्यूरी के कारण, मर्क्यूरी का डेंसिटी कितना है आपका, उसका स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है तो thirteen point six into thousand into nine point eight one into five, तो ये आपका गॉज प्रेशर आएगा। गॉज प्रेशर किसमें आएगा, ये आपका न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में आएगा, लेकिन यहाँ पर किसमें दिया है, ये आपका kilo newton per metre square में दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर भी सब kilo newton per metre square में, तो सभी में क्या कर देंगे, ये जितना भी है ना ये इसमें डिवाइड बाय थाउजेंड कर देंगे, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा पी ऑफ गॉज प्रेशर कितना है one ninety six point two plus P of sorry is equal to P of A plus ये आपका ये वैल्यू आ जाएगा। तो इससे आपको प्रेशर ऑफ एयर आ जाएगा। प्रेशर ऑफ एयर आ रहा है आपको 92.214 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये आ गया। तो ये आपका A is the correct answer. अगर यहाँ पर आपका एब्सोल्यूट प्रेशर है, गॉज प्रेशर लिखा रहता तो ज़्यादा अच्छा रहता, ठीक है, ओके। सो ये आपका 92.214, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट है आपका अ थ्री फ्लूइड सिस्टम, तीन फ्लूइड है, S one, fluid one, sorry fluid one, fluid two, fluid three, immiscible जो कि मिक्स नहीं हो सकते, is connected to the vacuum pump, यहाँ पर वैक्यूम पंप है। The specific gravity values of S one and S two are given, S one और एस टू का स्पेसिफिक ग्रेविटी गिवन है। द अभी इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी नहीं गिवन है, है ना, लेकिन ये क्या है, वाटर, वाटर है ना, तो ये तो आपको पता ही रहना चाहिए स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होगा इसका, वन ही होगा, ठीक है। The gauge pressure value of P one, P one का गॉज प्रेशर निकालना है, ठीक है। अब हम देखेंगे जो ये आपका है ना, ये आपका यहाँ पर जितना प्रेशर है तो ये आपका सेम रहेगा, चाहे इसके अबाउट देख लो या इसके अबाउट देख लो, ठीक है। यहाँ पर कितना है, ये आपका हाइट 0.5 मीटर ऊपर है, यहाँ पर कितना है फ्लूइड वन, फ्लूइड टू और आपका पी वन प्रेशर है, तो दोनों के अबाउट निकालेंगे तो दोनों से आपका प्रेशर सेम आना चाहिए, ठीक है। तो लेफ्ट के अबाउट अगर इसके अबाउट निकालेंगे तो कितना आएगा, हमें कौन सा प्रेशर चाहिए, हमें गॉज प्रेशर चाहिए, ठीक है। तो एक सेकेंड, अब ये क्वेश्चन में अच्छे से क्लैरिफाई कर दिया क्या कि पूछा क्या है। यहाँ पर आपका गॉज प्रेशर पूरा पूछा गया है, डायरेक्टली ये नहीं बोला गया तो प्रेशर वैल्यू, प्रेशर में कंफ्यूज हो जाता है कि एब्सोल्यूट है कि गॉज है, ठीक है। तो पहले आपका राइट में देख लेते हैं, है ना, सॉरी लेफ्ट राइट तो दोनों पे है। तो पहले आपका ये प्रेशर देख लेते हैं, इसके कारण प्रेशर क्या है। तो इसके कारण है P one plus fluid one के कारण प्रेशर कितना है, डेंसिटी कितना हो जाएगा eight eighty, point eight eight into thousand, तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ eight eighty into nine point eight one, कितने हाइट तक है एस वन, ये आपका टोटल कितना है ग्राउंड से वन पॉइंट फाइव है, तो ये वाला हाइट कितना है वन है, तो ये वाला हाइट कितना हो जाएगा, ये आपका पॉइंट फाइव हो जाएगा। सो ये हो गया पॉइंट फाइव प्लस अब आपका फ्लूइड टू के कारण, तो ये कितना हो जाएगा nine fifty into nine point eight one, ये कितने हाइट पे है, ये आपका वन हाइट पे है, तो ये आपका राइट इस पे आपका ड्यू टू ये दो प्रेशर और आपका इसके कारण प्रेशर हो जाएगा। P1 क्या है आपका गॉज प्रेशर ऑफ P1, ठीक है, ये प्रेशर के कारण हो गया। लेकिन यहाँ पर प्रेशर इसके कारण भी होता होगा ना, इसके कारण क्या कहा जाएगा पी एटीएम। अब पी एटीएम ले रहे हैं ना तो ये आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर इंक्लूड कर रहे हैं, अगर इसको इंक्लूड नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा गॉज प्रेशर, तो इसको हमें क्या निकालना है गॉज प्रेशर निकालना है, तो इसको इंक्लूड नहीं करते, ठीक है। तो पी एटीएम प्लस यहाँ पर आपका इसके कारण, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका, अ, पॉइंट फाइव हाइट तक है इंटू nine point eight one, density कितना है वाटर है, तो ये आपका थाउजेंड हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो P1 का वैल्यू आ जाएगा, आप ये आपको गॉज प्रेशर मिल जाएगा, ठीक है। तो P1 is equal to आ जाएगा, इसको सॉल्व करने पे ये आ रहा है माइनस, अच्छा इसको सॉल्व करेंगे ना तो ये आपका न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में आ रहा है, ये आपका किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में बोला है। जब भी ऐसा रहता है ना डिवाइड बाय थाउजेंड रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी डिवाइड बाय थाउजेंड, तो यहाँ पर डायरेक्टली स्पेसिफिक ग्रेविटी लिख सकते हैं, यहाँ पर भी डिवाइड बाय थाउजेंड, यहाँ पर भी डिवाइड बाय थाउजेंड, ठीक है, ये हुआ। तो ये आ जाएगा आपका minus eight point seven three kilo newton पर मीटर स्क्वायर, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट है आपका a cylinder two metre diameter, three metre long and twenty five kilo newton weight is acted upon a water on one side and oil और specific gravity point eight on the other side. आपका वाटर एक, एक साइड पे, एक साइड पे आपका ऑयल है, है ना। Okay, the absolute ratio of the net magnitude of the vertical to the net magnitude of vertical horizontal, मतलब net magnitude of the vertical और नेट मैग्नीट्यूड ऑफ हॉरिजॉन्टल दोनों का रेशो निकालना है, राउंड ऑफ टू टू डेसिमल्स, दोनों का रेशो निकालना है, ठीक है। लेकिन पहले दोनों का रेशो निकालने से पहले दोनों का इंडिविजुअल निकाल लेते हैं। तो वर्टिकल क्या होगा, वर्टिकल जो रहेगा ये आपका फ्लूइड जो प्रेशर बनाएगा, कितना वॉल्यूम आपका वाटर है या जो भी लिक्विड है उसका वेट निकालना है, है ना। लेकिन अभी तक तो बोले थे ना हम कि सरफेस तक रहना चाहिए, लेकिन ये कब के केस में जब वो ओपन है, यहाँ तो क्लोज है ना, तो जिसके अंदर कितना वॉल्यूम है फ्लूइड का वो रहेगा, ठीक है। यहाँ का तो आपका सरफेस ऊपर है, लेकिन यहाँ तक सरफेस तक नहीं जाएंगे, क्यों? क्योंकि आपका क्लोज है, तो ये रहा। अब यहाँ पर ऊपर तक नहीं जाएंगे, क्यों? क्योंकि वाटर का सरफेस सिर्फ यहीं तक है, तो इसका वेट क्या हो जाएगा, ये जितना वॉल्यूम यहाँ तक आएगा ना उसका रहेगा, ठीक है। तो दोनों को ऐड कर देंगे तो F force due to vertical आ जाएगा, ठीक है। तो इसका अब ठीक है, तो वेट है निकालना है तो वेट क्या हो जाएगा, रो जी इंटू वॉल्यूम। इसको कैसे निकाले, small W is equal to capital W by volume, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, सॉरी वेट क्या आ जाएगा, रो जी इंटू वॉल्यूम, ये आपका वेट आ जाएगा, यही तो आपका फोर्स होगा ना, तो रो जी, ठीक है। यहाँ पर वाटर है, यहाँ पर ऑयल है, तो दोनों के लिए अलग अलग करेंगे। तो वाटर के केस में हो जाएगा, डेंसिटी कितना है आपका थाउजेंड है, है ना, इंटू 9.81। वॉल्यूम कितना है, वॉल्यूम आपका वॉल्यूम है, इसको लिख सकते हैं एरिया इंटू एच। अब आपका जब एरिया इंटू विड्थ, विड्थ कितना है, थ्री मीटर लॉन्ग है ना, तो three area into length, area कितना है, ये आपका सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल का एरिया क्या हो जाएगा, पाई फुल का पाई आर स्क्वायर, तो इसका pi by two into R square, radius कितना है टू मीटर आपका डायमीटर है, रेडियस वन स्क्वायर हो जाएगा, तो ये आपका एरिया इसका हो जाएगा, ठीक है। और आपका विड्थ कितना है, ये थ्री मीटर, तो ये आपका वाटर के करस्पॉन्डिंग हो जाएगा, ठीक है, ये हुआ। अब आपका है तो ये आपका ड्यू टू, ये एक सेकेंड, एक सेकेंड, ये आपका आया, ये आपका वाटर के कारण आया, ठीक है। अब ऑयल के करस्पॉन्डिंग, ऑयल में आपका one fourth of the quadrant आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें ऑयल का स्पेसिफिक ग्रेविटी पॉइंट एट, तो पॉइंट एट इंटू थाउजेंड और डेंसिटी हो गया, into nine point eight one into volume, volume को क्या है, एरिया इंटू विड्थ या लेंथ, लेंथ आपका थ्री है। अब एरिया क्या हो जाएगा, आपका क्वाड्रेंट है तो आपका one fourth of pi R square, one fourth of pi into R square, ये आपका एरिया हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। ये आपको टोटल निकालेंगे, टोटल वेट आ जाएगा। तो ये कहाँ एक्ट करेगा, ये आपका ऊपर एक्ट कर रहा है, लेकिन ये नेट वर्टिकल फोर्स हुआ क्या, अब आपका एक और वर्टिकल फोर्स है वो नीचे एक्ट करेगा, क्या नीचे क्या एक्ट कर रहा है, ये आपका वेट गिवन है ना 25 किलो न्यूटन वेट, तो ये आपका नीचे एक्ट करेगा, तो माइनस करना पड़ेगा 25 किलो न्यूटन। लेकिन ये सब क्या है, ये आपके न्यूटन में आएगा, तो या तो ये करो कि इसको किलो न्यूटन में कन्वर्ट करो या तो इसको न्यूटन में कन्वर्ट करो, तो इसको हम न्यूटन में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो इसको न्यूटन में ले लेते हैं, तो न्यूटन में आंसर आ जाएगा आपका F V is equal to आ जाएगा आपका three nine seven one nine nine, इसको ठीक से लिख दे, three nine seven one nine nine newton, ये आपका एफ वी आ गया, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, अब आपको एफ एच निकालना है हॉरिजॉन्टल, इसको यहीं कर लेते हैं ताकि क्लियर हो जाए, इसी फिगर में ही रह जाए, सबको मिटा देते हैं। ये आपको F V is equal to है three nine seven one nine nine newton, ठीक है। अब हमें नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स निकालना है, तो हॉरिजॉन्टल के लिए क्या करते हैं, इसको प्रोजेक्ट करते हैं, वर्टिकली प्रोजेक्ट करते हैं। तो इसको प्रोजेक्ट करेंगे तो ये आपका ऐसा रहेगा, ठीक है, ऐसा कुछ रहा। तो आपका इधर से क्या एक्ट करेगा, वाटर, इधर से क्या एक्ट करेगा, इधर से ऑयल, ठीक है, तो इधर से वाटर इधर से ऑयल, तो ये हो जाएगा नेट, नेट हॉरिजॉन्टल हो जाएगा वाटर का प्रेशर माइनस ऑयल का प्रेशर। तो वाटर का कितना हो जाएगा, ये आपका प्रेशर हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, rho g x bar into H, rho g x bar into H centroid. तो इस वाटर के केस में सेंट्रॉइड ये होगा, तो टोटल टेन, सॉरी टोटल 2 है, तो एक्स बार यहाँ पर 1 हो जाएगा। ऑयल के केस में ये कितना, ये 1 है, तो एक्स बार कितना हो जाएगा, ये आपका 0.5 हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो वाटर में आपका डेंसिटी हो गया 1000 into nine point eight one into x bar 1 into आपका rho g x bar into area, area रहता है, सॉरी ये आपका एरिया। तो एरिया कितना होगा, आपका विड्थ है वो 2 है, लेंथ कितना है वो 3 है, तो एरिया हो जाएगा 2 इंटू थ्री। ये आपका हो गया ड्यू टू वाटर माइनस आपका ऑयल में, ऑयल में आपका थाउजेंड, सॉरी थाउजेंड नहीं रहेगा, थाउजेंड इंटू आपका ऑयल का स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है, तो thousand into point eight into nine point eight one into x bar कितना रहेगा, ये आपका पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव। एरिया कितना रहेगा, 1 इंटू जो आपका, जो आपका लेंथ है वो 1 है, ये आपका 1 है, और आपका विड्थ कितना है, ये आपका 3 है, तो 1 इंटू थ्री ये हो गया। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो एफ डैश एस एच आ जाएगा आपका 11772, ठीक है, ये हो गया। ये आपका एफ वी है, तो दोनों का रेशो ले लेंगे, तो रेशो हो जाएगा आपका, आ, एक सेकेंड, ये आपका 31799.9 हो जाएगा, ठीक है, ये 0.9 है, यहाँ पर करेक्ट कर लेना। तो आपका जो रेशो है F V by F H, ये हो जाएगा 39719.9 डिवाइड बाय 11772, ये न्यूटन है, ये न्यूटन है, तो रेशो हो जाएगा आपका, सॉरी इसमें निकालना था vertical forces to net magnitude of horizontal forces, तो ये आपका वर्टिकल है, ये हॉरिजॉन्टल है, एक सेकेंड, इसको इसमें भी आपका करेक्शन है। तो जो 11772 ये आपका 720 ये किसका, ये आपका ड्यू टू वाटर है, माइनस आपका जो ऑयल है उसके कारण रहेगा 11772, ये आपका ड्यू टू ऑयल रहेगा। तो 117720 ये आपका ड्यू टू वाटर और आपका ऑयल का 11772, तो ये दोनों को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा एफ डैश एच आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 105948, ये आ जाएगा, ठीक है, 105948। ये कितना है, ये आपका एफ डैश वी, ये आपका है, यहाँ पर भी थोड़ा करेक्शन है, ठीक है, ये करेक्ट है। आ, तो ये हो गया थर्ड 39719 और ये हो जाएगा 105948। तो इसका रेशियो ले लेते हैं 39719.9, ये हो गया डिवाइडेड बाय 105948, ठीक है, ये हो गया। तो दोनों का आपका ये है 39,719, ये है आपका 1,05,948, ठीक है, ये आपका हो गया। तो इसका वैल्यू, इसका रेशो आ जाएगा, ये आ जाएगा 0.375, ये आपका रेशो आ जाएगा, ठीक है। इसको एक बार फिर से बता देते हैं, इसमें बहुत सारे करेक्शन थे। तो आपका वर्टिकल फोर्स है, ये आपका आया था Three nine seven one nine newton. जो आपका हॉरिजॉन्टल था ये आया था one zero five nine four eight. तो दोनों का रेशियो आपका vertical by horizontal three nine seven one nine by one nought five nine four eight, तो इसका रेशियो आ गया पॉइंट थ्री सेवन फाइव, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया, ये आपका पॉइंट थ्री सेवन फाइव, ठीक है। सो इसमें इतने ही क्वेश्चंस थे। Thank you very much.